हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों, मैं आपके समक्ष कक्षा सात के बसंत भाग दो का प्रथम अध्याय हम पंछी उन्मुक्त गगन के लेकर आई हूँ। इस कविता के लेखक श्री शिव मंगल सुमन जी हैं। जैसा कि शीर्षक से ही पता लग रहा है कि कविता को पंछी के जीवन अर्थात स्वतंत्र जीवन के ऊपर प्रस्तुत किया गया है। कविता में पंछी बोल रहे हैं कि उन्हें खुला आसमान अत्यंत प्रिय है। वह अपना जीवन आज़ादी से व्यतीत करना चाहते हैं। बच्चों, पक्षी हो या मनुष्य हो, परतंत्र रहकर कोई भी हमें कितनी भी सुख सुविधा दे ले, लेकिन हमें वह पसंद नहीं होती, क्योंकि स्वतंत्रता में रहकर संघर्ष करके जीवन खुशीपूर्वक अपना जीवन व्यतीत करना अधिक प्रिय है, होता है। बच्चों, यह अनुभव आज आप सभी घरों में बैठकर लॉकडाउन के ज़रिए ले रहे हैं। सभी घरों में कैद हैं, सभी सुख सुविधाएँ मिल भी रही हैं, लेकिन बेटा आप सबको बंद कर घर में बैठना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये आप सब अनुभव ले रहे हैं। स्वतंत्रता सभी को प्रिय होती है बेटा, वह कोई भी जीव हो, चाहे मनुष्य हो या कोई भी जीव जंतु हो। उसी प्रकार पंछी को भी खुले आसमान में उड़ना बहुत पसंद है। उसे पिंजरे में बंद रहकर भले ही वह पिंजरा सोने का क्यों ना हो, चाहे उसमें सभी सुख सुविधाएँ सुख सुविधाएँ दी जाए, लेकिन पंछी को सोने के पिंजरे से कहीं ज़्यादा प्रिय अपनी आज़ादी है। कविता में कवि ने बड़ा ही सौंदर्य, काव्य सौंदर्य प्रदान किया गया है। देखिए बेटा, जैसे कि पहले पंक्तियाँ हैं बेटा, हम पंछी उन्मुक्त गगन के, उन्मुक्त आज़ाद खुले आसमान के, पिंजर बंद ना गा पाएँगे, कनक तिलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। जैसे बेटा देखिए, पहली लाइन में ही अलग से सब पता चल रहा है, हम पंछी उन्मुक्त गगन के। पंछी बोल रहे हैं कि हम जो पंछी हैं, हम तो आज़ाद खुले आसमान में रहने वाले हैं, पिंजरबंद यानी कि पिंजरे में बंद रहकर हम ना रह पाएँगे, ना गा पाएँगे। कनक तिलियों से, या यहाँ कनक तिलियों यानी कि बेटा उन्होंने पिंजरे का जो पिंजरे को जो संज्ञा दी है, सोने के पिंजरे की दी है। सो कनक तिलियों यानी कि जो उनकी पिंजरे की जो कनक तिलियाँ, सोने की जो तिलियाँ हैं, सलाखें हैं, उनसे टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। पुलकित जब पंछी उड़ना चाहता है तो वो खुशी से उनके जो पंख खुलते हैं, उन्हें बोल रहे हैं कि पुलकित पंख जो उड़ने के लिए शुरू पंख खुलते हैं वो जो है टूट जाएँगे। कवि कहना चाह रहा है बेटा, पक्षियों की ओर से कह रहा है कि हमारा बसेरा खुला आकाश है, हम उड़ते हुए ही खुशी के गीत गा सकते हैं। यदि हमें पिंजरे में बंद कर दिया जाए तो हम चहचहाना भूल जाएँगे। आज़ादी पाने की इच्छा में हमारे कोमल पंख सोने की सलाखों में टकरा कर टूट जाएँगे। दूसरी पंक्तियाँ देखिए बेटी, हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निम्बोरी कनक कटोरी की मैदा से। हम बहता जल पीने वाले, पंछी क्या कह रहे हैं कि हम तो जो है बहता जल पीने वाले हैं, नदियों का जो बहता हुआ जल है वो पीने वाले हैं, अगर वो नहीं मिलेगा तो हम तो भूखे प्यासे मर जाएँगे, प्यासे मर जाएँगे। कहीं भली है कटुक निम्बोरी, निम्बोरी मीन्स होता है बेटा जो नीम का जो वृक्ष होता है उसके जो फल होते हैं उन्हें बोलते हैं निम्बोरी। कड़वी, कटुक मीन्स कड़वी, तो कहीं भली है कटुक निम्बोरी जो है कनक कटोरी की मैदा से, जो तुम्हारे सोने की कटोरी में जो मैदा रखी है उससे कहीं यहाँ मैदा बेटा हम तो मैदा बोलते हैं बारीक पिसे हुए महीन गेहूँ के आटे को, लेकिन यहाँ मैदा का मीन्स दानों से लिया है। कनक कटोरी की मैदा से, यानी कि उनका मीन्स यहाँ पर ये है कि जो तुमने सोने की कटोरी में जो मैदा रखी है, दाने रखे हैं, उनसे भले तो हमें आज़ादी में रहकर नीम का कड़वा फल खाना अच्छा लगता है। इन पंक्तियों में कवि कह रहा है बेटा पक्षियों की ओर से कि हमें बहता हुआ जल पीना पसंद है, पिंजरे में बंद होकर हम भूखे प्यासे मर जाएँगे, हमें तो सोने की कटोरी में मिलने वाले दाने से अच्छा तो कड़वे नीम का फल लगता है। स्वर्ण श्रृंखला के के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। तो बेटा स्वर्ण श्रृंखला तो ये हो गया सोने की जो चैन होती है, संकल टाइप होती है, सांकल टाइप, तो जंजीरों से ले दिया है कि सोने की जो जंजीर है उनसे उनके बंधन में हमें बाँध लिया है और उन बंधन में बंध कर जो है हम अपने उड़ने की गति मीन्स वेग, हम अपने उड़ने की जो चाल उड़ान है उसे गति को भूल चुके हैं। बस सपनों में देख रहे हैं, बस अब तो हम सपनों में ही देख रहे हैं। क्या तरु मीन्स पेड़ की फुनंगी होती है जो बेटा पेड़ की जो सबसे ऊँची सबसे ऊँची जो डालियाँ होती हैं उनको बोलते हैं फुनंगी। तो कह रहे हैं पक्षी कि हम तो अब सपनों में ही देख रहे हैं जो वृक्षों पर सबसे ऊपर जो क्या होती थी डालियाँ होती थी उन पर झूलने के, तो अब हम बस सपने ही देख रहे हैं। पंछी सोने की जंजीरों से बेटा बंद कर, बंधन में पड़कर अपनी चाल और उड़ने का ढंग सब भूल जाते हैं। ये पिंजरे में पड़े पड़े पेड़ों की ऊँची शाखाओं पर झूले झूलने का बस सपना ही देखते रहते हैं। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोलते चुगते तारक अनार के दाने। ऐसे थे अरमान, उनकी ऐसी इच्छा थी कि उड़ते नीले गगन की सीमा की, वे नीले गगन की सीमा को, सीमा में उड़ते, सीमा को पाने के लिए उड़ते नीले आसमान की लाल किरण की चोंच खोल के, यानी कि जो अपनी लाल आसमान है उसमें जो है चोंच खोल कर क्या चुगते तारक, और उन उसमें उड़ते उड़ते क्या करते, अनार के दाने, अनार रूपी दानों को चुग लेते। इन पंक्तियों में बेटा कवि कह रहा है कि पक्षियों की इच्छा है खुले आकाश में उड़ने की, उड़ते उड़ते वे आसमान की सीमा को छूना चाहते हैं। वे अपनी चोंच से अनार के दानों रूपी आकाश के तारों को चुगना चाहते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ बेटा। देखिए बेटा, होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। होती सीमाहीन क्षितिज, सीमाहीन, सीमा मीन्स बॉर्डर होता है बेटा, सीमाहीन यानी कि जिसकी कोई सीमा ही ना हो। क्षितिज मीन्स होता है बेटा जो आसमान में उड़ते उड़ते जब दूर से हमें आसमान और धरती जब मिलाई मिलती हुई दिखाई देती है उसे बोलते हैं क्षितिज। तो होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की उड़ी, कि हम इतना आसमान में उड़ते, इतनी तेज गति से उड़ते कि हमें जो है सीमा क्षितिज को पाने की होड़ लग जाती पक्षियों से। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी, सांसों की डोरी तंती मीन्स मृत्यु प्राप्त हो जाती। तो वो बोल रहे हैं कि या तो हमें क्षितिज ही मिल जाता और या फिर हमारी मृत्यु हो जाती। यहाँ कवि का कहने का आशय बेटा ये है कि आसमान में उड़ते हुए पक्षियों के पंखों में एक होड़ सी लग जाती है। ये आसमान की उस सीमा को छू लेना चाहते हैं जिसका कोई अंत नहीं है। कई बार यह आकाश की सीमा को प्राप्त कर लेते हैं, उन्हें लगता है कि सीमा छू लेने से उनका आसमान से मिलन पूरा हो गया, या फिर कई बार उड़ते उड़ते वे अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर पाते तो निराशा होती है। आसमान में उड़ते हुए मंजिल पाने की जो चाह में उनकी सांस उखड़ जाती है। कई बार तो अधूरे मिलन की चाह में सांस ही छोड़ देते हैं। नीड़ न दो चाहे डहनी का, नीड़ न दो चाहे डहनी का, आश्रय छिन भिन कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल विघ्न में, आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। नीड़ न दो, नीड़ मीन्स होता है बेटा घोंसला, या तो घोंसला भी ना दो चाहे डहनी में, डहनी पर घोंसला बनाने के लिए भी डहनी ना दो। आश्रय जो हमारे रहने का आश्रय है, जो हमारे घर है रहने के घोंसले बने हुए हैं, उन्हें भी छिन भिन कर डालो, लेकिन जो हमें भगवान ने पंख दिए हैं उसमें हमें आकुल हमारी जो उड़ने की इच्छा है उसमें बाधा मत डालो। कवि कह रहा है कि बेटा चाहे पक्षियों की घोंसले बनाने के लिए पेड़ की डाली भी मत दो, यदि चाहो तो उनके रहने का स्थान भी घोंसला भी तोड़ डालो, परंतु भगवान ने उन्हें उड़ने के लिए पंख दिए हैं, इसलिए उनकी परेशानी भरी उड़ान में किसी भी तरह की बाधा मत डालो। यह चैप्टर बेटा आपका कंप्लीट हो गया है। आपको सभी को पूरे वर्क कंप्लीट करना है और मुझे सेंड करना है। कॉपी सबमिट कर देना बेटा। सारा वर्क कंप्लीट करके व्हाट्सअप कर देना मुझे।